अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। और क्या चल रहा है सबकी लाइफ में? मैं अभी यहाँ पर तैयारी कर रही हूँ बच्चों के नाश्ते की। आज मैंने सोचा है कि उनको चिकन नगेट्स बना कर दूँगी और ये मेरे होममेड चिकन नगेट्स हैं। एक रात पहले ही मेरे पास चिकन का कीमा रखा हुआ था तो उसके साथ मैंने सोचा कि नगेट्स घर पर ही बना लेती हूँ। फ्रोज़न चीज़ें अब मैं बहुत ही कम लेकर आती हूँ। कोशिश ये करती हूँ कि मैं घर पे सारी चीज़ें फ़्रेश बनाकर इनको दे दूँ, क्योंकि जब सब ग्रोसरी रखी होती है और बनाना आता है तो फिर थोड़ा टाइम निकाल कर मैं बच्चों के स्नैक्स बनाकर फ्रीज़ कर देती हूँ, क्योंकि मुझे पता होता है कि वो हेल्थी हैं और मेरे साफ़ सुथरे हाथों से बनी हुई हैं। आ, मैंने इसकी वैसे भी रिकॉर्ड नहीं करी, बहुत इजी बनते हैं, बहुत सिंपल से बनते हैं। आ, अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं जब फ्यूचर में बनाऊंगी कभी तो आपके साथ रेसिपी शेयर कर दूंगी, लेकिन बहुत मज़े के इजी से बनते हैं, बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो सबका अपना अपना तरीका होता है नगेट्स बनाने का और सबका अपना अपना स्टाइल होता है खाने पकाने का। कुछ लोग क्या करते हैं कि चिकन नगेट्स के अंदर जो है वो ब्रेड क्रम्स ऐड कर देते हैं, ब्रेड के टुकड़े ऐड कर देते हैं, लेकिन मुझे ये सब नहीं पसंद है। आ, मैं कहती हूँ कि और मुझे कोटिंग भी नहीं अच्छी लगती है ब्रेड क्रम्स की, तो मैं बहुत सिंपल इजी कॉर्नफ्लोर मैदे इसके साथ ही जो है वो इनकी कोटिंग करती हूँ। अब यकीन करें इतने मज़े के, इतने क्रिस्पी बनते हैं ना, और बच्चे भी पसंद करते हैं, क्योंकि मेरे बच्चे बहुत पिकी हैं खाने में। स्पेशली जब मैं उनको स्कूल में कुछ लंच देती हूँ अपनी मर्ज़ी का, तो उन्होंने कुछ भी नहीं खाना होता, आ, क्योंकि स्कूल में जब प्ले टाइम हो रहा होता है तो उनकी कोशिश होती है हम खाना नहीं खाएं, हम खेल लें। जब तक मैं उनके अराउंड ना उनको ट्रिक्स करके खिलाऊँ ना तो वो बिल्कुल भी नहीं खाते हैं, अनलेस उनकी कोई फेवरेट चीज़ उनके सामने हो। तो इसीलिए मैं कहती हूँ कि उनकी पसंद की चीज़ दे दूँ घर पर, तो फिर हम माओ ने अपनी ही चलानी होती है। तो यहाँ पर इनके नगेट्स रेडी हो गए हैं और मैं अब आपको इनका लंच दिखा देती हूँ। तो मैंने दो दो नगेट्स दे दिए थे, साथ में आ, कुछ फ्रूट्स और केक रख के दे दिया था, और बस दोनों को डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें रख देती हूँ जो भी जिसको पसंद होती है उस हिसाब से। तो आरे बलाए के स्कूल में जो है वो लंच प्रोवाइड नहीं किया जाता है, वो लोग सिर्फ स्नैक दे देते हैं। जब बच्चे नैप लेकर उठते हैं तो उनके पास फ्रूट्स और योगर्ट्स वगैरह होते हैं बच्चों के लिए, लेकिन जो मेन कोर्स होता है लंच वो बच्चे अपने घर से ही लेकर आते हैं और नाश्ता भी घर से ही करके जाते हैं। अक्सर स्कूल में और डे केयर्स वगैरह में लंच प्रोवाइड किया जाता है, लेकिन इनके स्कूल में ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। और थैंक यू सो मच, आप सभी ने लास्ट व्लॉग देखा अलाया और आरिफ की बर्थडे का, और आप सबको बहुत अच्छा लगा, आप लोगों ने उनको बहुत सारी दुआएं दी। इसी तरह मुझे और मेरी फैमिली को हमेशा अपनी दुआओं में याद रखिएगा। और फ्यूचर में बहुत सारी न्यूज़ का रिवील मैं करने वाली हूँ आप लोगों के साथ। और एक जो बिग न्यूज़ थी जिसका आप सबको इंतज़ार था, मुझे इंतज़ार था, और उस न्यूज़ का जो रिवील है मैं इंशाल्लाह।
आ, हो सकता है कि नेक्स्ट कुछ आने वाले व्लॉग्स में करूं। आप लोगों को बहुत खुशी होगी सुनकर, क्योंकि मैं भी बहुत ज़्यादा खुश हूँ। तो अभी अलाया आरिब को मैंने स्कूल ड्रॉप किया, साथ ही मेरा डेंटिस्ट अपॉइंटमेंट था, मैं आ गई थी डेंटिस्ट के पास। यहाँ पर एवरी सिक्स मंथ दांतों की क्लीनिंग होना ज़रूरी होता है, तो इसीलिए मैं आई थी अपने लिए। और बच्चों का भी अपॉइंटमेंट बस आ ही रहा है, अगस्त एंड में इनका अपॉइंटमेंट है, तो तीनों का मैंने एक साथ ही ले लिया था ताकि मुझे आसानी हो जाए, तीनों को मैं लेकर चली जाऊँ। आरिब अलाया का फर्स्ट टाइम डेंटिस्ट अपॉइंटमेंट होगा, तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इनका रिएक्शन देखने के लिए, और उसका व्लॉग मैं ज़रूर बनाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने जस्ट अपनी जल्दी से क्लीनिंग करवाई, उसके बाद मैं घर आई। मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी। मैंने जो है वो एक रात पहले खाना नहीं खाया था, पता नहीं क्यों जब मुझे बहुत नींद आ रही होती है ना तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं सो जाऊँ, खाना वाना जो है वो फिर देखा जाएगा। और इतनी ज़्यादा नींद आ रही थी, मैं बस सो गई बच्चों को सुलाते सुलाते साथ ही। इवन मुझे व्लॉग भी एडिट करना था, लेकिन मैंने सोचा कि व्लॉग फिर हम ट्यूसडे को अपलोड कर देंगे। I know आप लोग बहुत ज़्यादा मेरे व्लॉग का वेट करते हैं, मुझे इतने सारे डीएम्स आ रहे होते हैं, लेकिन आ, मैं कोशिश करती हूँ कि मंडे ट्यूसडे इनमें से कोई एक दिन ऐसा पिक कर लूँ कि उस दिन मेरा व्लॉग चला जाए, और फ्राइडे को तो जाता ही जाता है। तो वीक में दो दिन आप लोग मेरा व्लॉग जो है वो इंशाल्लाह ज़रूर देखेंगे। और यहाँ पर मैं मज़ेदार से अपने लिए बना रही हूँ नाश्ता, और इस वाले अंडे से मेरी बहुत ज़्यादा जो है वो यादें जुड़ी हुई हैं। वो स्कूल टाइम में जब लंच लेके जाना होता था तो अक्सर मामा क्या करती थी कि ब्रेड के अंदर कभी शामी कबाब रख के दे दिया करती थी, या फिर ये मसाले वाला अंडा इस तरह से हमें बनाकर ब्रेड के अंदर केचप लगा कर दिया करती थी। तो मेरा बस मुझे एकदम से क्रेविंग हुई, मैंने कहा ये मैं मसाले वाला अंडा बनाती हूँ और इससे आज हम अपना ब्रेकफास्ट करेंगे। मेरे पापा भी जो है ना खाने माशाल्लाह वो बहुत अच्छे बनाया करते थे, तो इस टाइप का अंडा भी बनाना हमें पापा ने ही सिखाया था। बड़ा जल्दी में मज़ेदार सा बन जाता है। लेकिन आज मैंने इसमें एक एडिशन कर दिया कि इसमें हरी मिर्चें डाल दी, क्योंकि मुझे हरी मिर्चें बहुत अच्छी लगती हैं। कभी कभी मैं इसके अंदर शामी कबाब भी ऐड कर देती हूँ, लेकिन आज जब मैंने फ्रीज़र खोला तो उसके अंदर कोई शामी कबाब नहीं थे, सब ख़त्म हो गए थे। अब मुझे दोबारा से जो है वो बनाकर फ्रीज़ करने होंगे। मैं हमेशा से ही जब भी ख़त्म होते हैं फ़ौरन से बनाकर फ्रीज़ कर देती हूँ, क्योंकि जब दाल चावल मटर पुलाव या फिर आलू की तायरी बनती है तो जब शामी कबाब भी साथ में आ जाएँ तो मज़ा ही दोबाला हो जाता है। और अक्सर जब खाना बनाने का भी दिल ना करे तो शामी कबाब फ्राई कर लो, साथ में रोटियाँ बना लो, तो उससे भी बड़ा मज़ा आ जाता है। तो इस टाइप की चीज़ें जो है ना फ्रीज़ करके रखना ज़रूरी होती हैं घर में। और यहाँ पर अब टाइम साढ़े ग्यारह हो रहे हैं। मैंने सोचा कि मैं बच्चों को पिक करने से पहले थोड़ी बहुत ग्रोसरी कर लेती हूँ। मेरे पास कुछ कुछ चीज़ें ख़त्म हुई हुई थी, फ्रूट्स और सब्ज़ियाँ वगैरह, तो वही बस जाकर मैं लेने वाली हूँ। तो मैंने कहा चलो आपको साथ लेकर चलती हूँ, थोड़ी बहुत बातें कर लेंगे। और मौसम जो है वो अब आहिस्ता आहिस्ता चेंज हो रहा है। यहाँ पर भी एकदम सर्दी हो जाती है, एकदम गर्मी हो जाती है, लेकिन एसी और वाटर कूलर चलाने की अब ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फ़ैन से ही जो है वो माशाल्लाह घर ठंडा हो जाता है। और यहाँ पर मुझे एक बात क्लियर करनी है, मतलब कुछ कमेंट्स का जवाब देना है कि पिछली कुछ वीडियोस के कमेंट सेक्शन में ऐसे मैसेजेस आ रहे हैं कि मैं अपनी एक वीडियो से कितना कमा लेती हूँ या कितने बना लेती हूँ एवरी मंथ। तो डिपेंड करता है आपकी वीडियो पे, आपकी वीडियो किस तरह से देखी जा रही है, कहाँ से देखी जा रही है, कितने एड्स लगाए जा रहे हैं अंदर, क्योंकि पैसे तो फिर एड्स के ही हैं और मेन जो uh, आपका इफ़ेक्ट पड़ता है वो कंट्री से पड़ता है um, इस हिसाब से आप जो है वो पैसे बनाते हैं। और दूसरा ये कि मैं कितने बनाती हूँ तो आ, बताना तो अलाउ नहीं होता, यूट्यूब की पॉलिसी होती है, अगर आपका चैनल है तो आपको पता होगा और बताना भी नहीं चाहिए। और आ, मैं इतना बना लेती हूँ कि मैं अपनी ख्वाहिशात को पूरा कर सकती हूँ, लेकिन जो आप बाकी चीज़ें देखते हैं वो मेरे हस्बैंड पूरी करते हैं, क्योंकि वो ज़ाहिर है जॉब करते हैं तो घर के खर्चे उठाना उनका फ़र्ज़ है, लेकिन कुछ मैं भी इसमें थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट कर देती हूँ, लेकिन ज़्यादा नहीं। बच्चों की कुछ चीज़ें लानी होती हैं, मुझे अपने लिए कुछ लेना होता है तो मैं अपने पैसे यूज़ करती हूँ। बाकी यह है कि अली जो है वो सारी चीज़ें मैनेज कर लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बस यही बात होती है और कमेंट में लगा दूँगी यहाँ पर जिन्होंने मुझसे पूछा था। और भी ऐसे कमेंट्स होते हैं लेकिन आ, मैं सो समझती हूँ कि जवाब मैं वीडियो में ही दे दिया करूँ ताकि सबको पता चल जाए। बाकी ज़्यादा तो इस बारे में बात करनी भी नहीं चाहिए। मैंने आ, मेरी एक दोस्त है, उसकी दोस्त का चैनल जो है वो डीमोनेटाइज़ हो गया तो वो काफ़ी परेशान है। अच्छे खासे उसके सब्सक्राइबर्स, उसके व्यूज़ अच्छे, तो इसीलिए इस टॉपिक पे अब हम बात नहीं करेंगे। बाकी आपको कोई पूछना हो, कुछ भी सवाल जवाब हो तो आप इंस्टाग्राम में मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मेरी ग्रोसरी हो गई थी डन, जो बेसिक ग्रोसरीज़ होती हैं मंथली या वीकली वही लेकर आई थी। आलू ख़त्म हुए थे, मेरे मेन घर का जो आइटम था ना आलू, वो ख़त्म हो गया था, तो मैंने दो बैग्स आलू के ले लिए कि बस अब हम आलू ही खाते रहेंगे, क्योंकि आप सबको पता है ना कि मेरी हर डिश में आलू तो ज़रूर जाता है, वो पुलाव बिरयानी हो कुछ भी हो, आलू तो डलना ही डलना है। खैर यहाँ पे मैं घर पहुँची तो मैंने सोचा कि मैं जल्दी से आपको चीज़ें दिखा देती हूँ कि मैं क्या क्या लेकर आई हूँ। मैं आ, हलाल स्टोर भी चली गई थी, हयात मार्केट। काफ़ी लोग मुझे कहते हैं कि हम भी हयात मार्केट जाते हैं लेकिन हमने कभी आपको नहीं देखा है वहाँ पर। तो मेरी जो टाइमिंग है आ, वहाँ जाने की, तो मैं आ, सुबह के ही टाइम जाती हूँ, दोपहर में नहीं जाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ज़ीरा क्लिक ले लिए क्योंकि उसकी तो क्रेविंग मुझे हमेशा ही होती है। नूडल्स लिए थे मैंने, समटाइम्स अच्छे लगते हैं खाना। और मेरे पास चाइनीज़ सॉल्ट ख़त्म हो गया था। I know कुछ लोग नहीं यूज़ करते हैं, मैं भी बहुत कम यूज़ करती हूँ, लेकिन इससे कुछ चीज़ों में फ़्लेवर जो है वो बहुत अच्छा आता है, तो ये मैंने ले लिया था। साथ ही साथ कुछ चिप्स लिए थे, हलाल स्नैक्स, स्लैंटी जो बचपन की यादें हैं मुझे यहाँ पर मिल जाती हैं ईज़िली, सारे बिस्किट्स विस्किट। अच्छा ये जो मैं लेकर आई हूँ, मैंने एक खोला तो उसका टेस्ट इतना ख़राब, फिर मैंने इसकी एक्सपायरेशन देखी तो सब सब ख़राब थे, सब एक्सपायर्ड थे और काफ़ी महीनों पहले एक्सपायर्ड हो चुके थे। तो मैंने इनको बैग में बंद करके रख दिया है रसीद के साथ। अब मैं इनको दुकान में वापस देकर आ जाऊँगी कि आप लोग खुद खा लें।
अक्सर ऐसा होता है कि यहाँ पर ये लोग जो है ना चेक नहीं करते हो और ऐसे ही चीज़ें पड़ी रहती हैं और हमारा भी इतना ध्यान नहीं रहता है कि एक्सपायरेशन देखकर चीज़ लें। लेकिन ये मैंने पूरे सील पैक एक बड़ा सा बैग था उसके अंदर से खोल कर निकाला था, तो मेरे माइंड में तो यही था कि ये सही होंगे, लेकिन ख़राब निकले। खैर यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी से अपनी ग्रोसरीज़ जो है वो जगह पर रख देती हूँ और उसके बाद बाकी के काम करने हैं, क्योंकि आज का दिन मैंने जस्ट काम को डेडिकेट किया है। काफ़ी दिन से मैंने जो है वो सही तरह तवज्जो नहीं दी थी घर पे, मतलब ऊपरी ऊपरी सफाई कहते हैं ना, बस वो कर रही थी। एक प्रॉपर जो मेरी रूटीन थी पहले उस टाइप की नहीं हो रही थी। तो आज मैंने ग्रोसरी भी कर ली और साथ ही साथ मैंने डीप क्लीनिंग भी कर ली थोड़ी बहुत। और आज मेरा एक मूवी देखने का इरादा है और बहुत टाइम से मैं टाइम निकालने की कोशिश कर रही हूँ उसको देखने के लिए। तो आज मैंने सोचा कि व्लॉग को अपलोड करके मैं जो हूँ अपनी मूवी इंजॉय करूँगी और आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगी कि कौन सी मूवी थी। अपने दिन का प्लान मैं ऐसे ही करती हूँ। बाकी आप सब सुनाएं क्या चल रहा है आप सबकी लाइफ में। और फिर से लॉकडाउन लग गया है, अपना अपना सब बहुत सारा ख्याल रखा करें अपनी फैमिली का। अच्छा, मैं भी बाहर आई तो मुझे इतनी ज़्यादा हेलीकॉप्टर की आवाज़ आ रही थी, मतलब हमारे एरिया में कोई क्राइम हुआ है तो इस तरह से ये चॉपर जो है वो उड़ना शुरू हो गए थे। और आ, मैं तो अपनी सब्जियां लेने आई थी जो मैंने बाहर धो कर रख दी, तो मैंने कहा चलो आपको दिखाती हूँ कि मेरे घर के बिल्कुल ऊपर ही उड़ रहा था हेलीकॉप्टर, तो मैंने देखा और सोचा कि आपको भी दिखा दूँ जल्दी से। यहाँ पर ना इस चीज़ के मामले में ये लोग अच्छे हैं कि जहाँ पे भी जो क्राइम हो रहा होता है फ़ौरन फ़ौरन आप कॉल करें और ये लोग पहुँच जाते हैं, तो आसानी रहती है। मैं आज सोच रही थी बच्चों को ले जाऊँ डायनासोर, लेकिन मैं डर के मारे अंदर ही बैठ गई। मैंने कहा नहीं नहीं, एरिया में अभी ये सब पुलिस की कार्स और ये सब चल रही हैं, अभी घर पर ही बैठते हैं, कल परसों चले जाएंगे। तो मैंने जो है वो अपने टमाटर धोकर और जितनी भी सब्जियां लाई थी वो सब मैंने धोकर फ्रिज में वापस रख दी हैं। बर्तन मेरे आज धुले हुए ही हैं ऑलमोस्ट। बाकी जो फ्यूचर की व्लॉग है वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि मुझे आपके साथ कुछ न्यूज़ शेयर करनी है और उसका इंतज़ार करिएगा, बस बस इंतज़ार करना है। अच्छा, तो मैंने आज सुबह कपड़े भी धो लिए थे, अब वो ड्रायर में थे, तो मेरा निकालने को बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था, क्योंकि मुझे बस यही हो रहा था कि मैंने अगर इनको निकाल लिया तो फिर मुझे फ़ोल्ड भी करने पड़ेंगे और काम बहुत ज़्यादा हो जाएगा आज के दिन मेरे लिए। और मैंने आज वर्कआउट भी किया था अपने आर्म्स का, तो बस ये सारी चीज़ें यहीं पे पड़ी थी। कमरा बहुत शदीद किस्म का गंदा हो रहा था, तो मैंने कहा चलो हिम्मत करते हैं और इसको भी साफ़ सुथरा कर देते हैं। तो यहाँ पर जादू करके जो है वो हमने अपना कमरा साफ़ सुथरा कर दिया है, झाड़ू वाड़ू डस्टिंग सब कर दी मैंने। मैंने कहा मैं कर ही रही हूँ तो सही तरह जो है वो सफाई करती हूँ, वरना ऊपरी ऊपरी सफाई अच्छी नहीं लगती है। वो कमरा स्टिल गंदा और आपको नज़र आ रहा होगा ना, तो उसको भी अभी मुझे साफ़ करने जाना है। सारे बच्चों ने जो है ना वो बिस्तर स्टोर रूम से निकाल कर नीचे रख देते हैं और उस पर वो लोग मज़े से जंपे लगा रहे होते हैं। और अभी जाकर मुझे मेरे दिन में ना ये दस बार काम हो गया, वो मैं दस बार रखती हूँ बिस्तर उठा के, वो दसों बार दोबारा निकाल के उस पर जंपे मारना शुरू कर देते हैं, स्पेशली यार बुलाया। अच्छा, तो यहाँ पर मेरी खोई हुई चीज़ मुझे मिली, मैंने ईद पे ये ऑर्डर करी थी। मैंने जो है वो बास्केट रूम में रखी हुई। तो मैं क्या करती हूँ, चीज़ें जो भी लाती हूँ शॉपिंग वो सब बास्केट में रख देती हूँ। अब ये बिल्कुल नीचे दबी हुई थी, मुझे समझ ही नहीं आई, तो वही आरे बलाए ने कपड़े निकाले तो ये पैकेज नज़र आया। और ये पर्स इतना कोई क्यूट है ना, इसका कलर इतना प्यारा है, मुझे बहुत प्यारा लगा था। तो मैंने पहली नज़र में देखते के साथ ही इसको ऑर्डर कर दिया था। इतना सॉफ्ट है और ये कलर जो है ना मुझे बहुत प्यारा लगता है, ब्राउन और मस्टर्ड टाइप का, हर कलर के साथ चला जाता है। मस्टर्ड तो नहीं है, ब्राउन की ही टोन है कोई, क्रीम कलर का, तो हर कलर के साथ अच्छा लगता है। तो मैंने सोचा कि आपको दिखाऊं कि मेरी जो चीज़ थी जो गुम गई थी, जिसको मुझे ईद पे अपने साथ ससुराल लेकर जाना था, और फाइनली वो मुझे आज मिली है। अब मैं इसको देखें कब यूज़ करती हूँ। मैंने जो पर्पल ड्रेस लिया है ना उसके साथ भी अच्छी लगेगी, तो देखें उसके साथ पहनती हूँ। अब अभी तक मैंने वो ड्रेस भी नहीं पहना है, मतलब मैं चीज़ ले लेती हूँ लेकिन लेकर जो है वो फिर भूल ही जाती हूँ। और अब मैं बता देती हूँ कि मेरा गिव अवे विनर कौन है। फिफ्टी डॉलर मिलेंगे उसको। मैंने आपसे पूछा था कि आरिफ की बर्थडे थीम क्या है, तो सिक्सटी परसेंट लोगों ने देखा नहीं, फोर्टी परसेंट लोगों ने बोला पॉ पेट्रोल होगी, लेकिन सोलिया गुल ने बोला स्पाइडरमैन और पीजे मैक्स। तो स्पाइडरमैन एवेंजर का ही हीरो है, सुपर हीरो है, तो मैंने इनके आंसर को ठीक बोला। और सोलिया आप प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम में डीएम करें ताकि मैं आपको फिफ्टी डॉलर सेंड कर दूँ। और बाकी मैं सिर्फ यही बोलूँगी कि अगर मैं इस तरह के कोई व्लॉग अपलोड करती हूँ तो बीच बीच में अब मैं ऐसे गिव अवे रखती रहूँगी ताकि मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं उनको भी जीतने का मौका मिले। अच्छा, तो अब यहाँ पर डिनर की बारी आ जाती है। मैंने जस्ट मटन ब्राउन बनाया था, जस्ट ब्लैक पेपर और सॉल्ट डालकर थोड़ी सी हरी मिर्चें ऊपर धनिया गार्निश कर दिया था। बड़ा जल्दी से बन जाता है क्योंकि मैंने साथ में बनाया है इसके आलू मटर की सब्ज़ी और खिचड़ी भी बनाई है, लेकिन ये होता बड़े मज़े का है। बहुत सॉफ्ट इसकी बोटी मैंने प्रेशर कुकर में गला करना, हल्के से ऑयल में इसको जस्ट फ्राई कर लिया था। और साथ में मैंने बनाई थी आलू मटर की सब्ज़ी, क्योंकि अली को आलू मटर की सब्ज़ी खिचड़ी के साथ बहुत अच्छी लगती है, तो मैंने जल्दी से आटा भी गूंद दिया था और खिचड़ी भी मेरी रेडी है। मैं खिचड़ी की भी शक्ल आपको दिखा देती हूँ। तो आज हमारा जो है वो वेज और नॉन वेज दोनों ही खाने का इरादा है। अब जस्ट मुझे थोड़ा सा जो है वो लहसुन का रायता बनाना है, क्योंकि जब भी खिचड़ी बनती है ना तो मुझे लहसुन का रायता और साथ में अचार, फिर मुझे मज़ा आता है खिचड़ी खाने का। अली को जो है वो मैं आलू के साथ और गोश्त के साथ ही दे दूँगी, लेकिन मैंने जल्दी से जो है वो इंस्टेंट पॉट में खिचड़ी भी रेडी कर ली थी। और जब भूख लगेगी, डिनर टाइम होगा, तो साथ साथ इनको रोटियां डालकर जो है वो खाना सर्व कर दूँगी। तो आज का जो मेन्यू था वो बड़ा सिंपल सा मैंने रखा था ताकि जल्दी भी बन जाए, क्योंकि काम आज ज़्यादा हुआ था तो जल्दी जल्दी मैंने खाना रेडी किया। और, और अब बस मैंने मगरिब की नमाज़ पढ़नी है, उसके बाद फिर मैं खाने खिलाने की तैयारी करूँगी सबको। और उसके बाद फिर थोड़ा बहुत बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करने के बाद अली ने उनको सुलाने के लिए लिटा दिया। मैंने जो है वो जल्दी से बर्तन वगैरह जो भी डिनर के थे वो धोए, लिविंग रूम का जो है वो माहौल बनाया कि मैं आराम से अब अपनी मूवी जो है वो इन्जॉय करूँगी। इस मूवी की मैंने इतनी तारीफ़ें सुनी थी ना मेरी फ्रेंड्स के, देखना देखना देखना, और वाकई में इसका मतलब आपको मज़ा आ जाएगा मूवी देखने का। इमोशनल भी है और फ़नी भी है, वेस्ट ऑफ टाइम नहीं है, देखनी बनती है ये मूवी। इस मूवी का नाम मीमी है और आ, आ, मैंने बेस्ट मूवी देखी है सो फार इतने सालों में, तो ज़रूर देखिएगा। और अब यहाँ पर मुझे एक चैनल को शाउट आउट देना है, उनके चैनल का नाम है बख्तावर ख़ान व्लॉग्स। तो आपने सब ने उनके चैनल पे जाना है और उनकी वीडियो को एंजॉय करना है, उनके चैनल को सब्सक्राइब करना है, उनको भी सपोर्ट करना है और एक दूसरे को सपोर्ट करते रहना है। साथ में मुझे भी सपोर्ट करिएगा। तो यहाँ पे कर रही हूँ मैं अपने व्लॉग का एंड। आई होप कि आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। अपना रखिएगा बहुत ज़्यादा ख्याल, मुझे रखिएगा अपनी दुआ में याद। Thank you all so much for watching. Bye, अल्लाह हाफिज़।